नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका Newz World India में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा।
और मैं हूं आपके साथ कावेंद्र चौहान। दिल्ली के तमाम बॉर्डर पर kisan andolan बीते कई माह से चल रहा था और इस पर किसान नेता कहते थे कि सालों ये आंदोलन ऐसे ही चलता रहेगा, लेकिन बीते कुछ दिनों से kisan andolan में कुछ कमियां नजर आ रही हैं। कमियों की बात अलग, लेकिन kisan andolan पर जो किसान बैठे हुए थे धरने पर दिल्ली की तमाम सीमाओं पर, वो धीरे-धीरे कम नजर आने लगे हैं। वहां से टेंट जो हैं वो कम दिखने लगे हैं, किसान भी कम नजर आते हैं। वहीं अब बचा है तो सिर्फ सियासत। वहां पर जो किसान थे वो तो गायब हो रहे हैं, लेकिन किसान नेता जो हैं वो उभर कर सामने आने लगे हैं। मैं आपको बता दूं कि राकेश टिकैत जो अभी तक इस आंदोलन का एक बड़ा चेहरा बनकर निकले थे, वो भी अब बॉर्डरों पर तो कम नजर आते हैं, लेकिन mahapanchayat करते हुए ज्यादा दिखते हैं। वो अब सीधे राजनीतिक स्वरूप ले चुके हैं। लेकिन इस सब के बीच प्रद्युम्न, सवाल वाजिब है, आंदोलन से हासिल क्या हुआ?
बिल्कुल, जिस तरीके का आंदोलन लगातार यहाँ पर चल रहा था, काफ़ी लंबे समय हो गया है, अरसा एक तरीके से कह सकते हैं, लेकिन उसके बाद भी जो उसका निष्कर्ष होता है, समाधान होता है, रिजल्ट होता है, वो यहाँ पर निकल के अभी तक सामने नहीं आया है। लेकिन अब जो नई तस्वीरों की बात करते हैं तो नई तस्वीरें ये देखने को मिल रही हैं कि आंदोलन से अगर कोई निष्कर्ष नहीं निकला तो किसान यहाँ पर अपनी फसलें जला रहे हैं, खड़ी फसल को बर्बाद कर दिया जा रहा है ट्रैक्टर के माध्यम से या फिर खुद उसमें आग लगा दी जा रही है। क्योंकि जब किसानों से बातचीत की गई तो किसान बार बार यही बात बोल रहे हैं कि जब एमएसपी नहीं है, हमको कुछ फायदा मिलने वाला नहीं है, तो फिर इस खड़ी फसल का हम करेंगे क्या? तो वो आक्रोश अपना प्रकट कर रहे हैं इस माध्यम से। लेकिन ये माध्यम जो चुना है उन्होंने, ये आम जन के लिए बहुत खतरनाक साबित होने वाला है। क्यों? क्योंकि इस तरीके से अगर फसलें लगातार चौपट होती रहेंगी, आग लगती रहेगी, फसलें बर्बाद होती रहेंगी, तो आने वाले समय में जो उपज है, जो गेहूं है, चावल है, जो आम जनता एक सीमित रेट में पहुंचता था, अब उसकी क्या है, खपत ज्यादा हो जाएगी और पैदावार जो होती है वो होगी नहीं, क्योंकि फसलें बर्बाद हो चुकी हैं। तो ऐसे में उसकी जो कीमतें हैं वो आसमान छुएंगी। पहले से ही महंगाई का दौर एक बार देखने को मिल रहा है और उसी बीच अगर इस तरीके की तस्वीरें हर जिलों से सामने आएंगी, हर क्षेत्र से सामने आएंगी, तो ऐसे में ये भयावह तस्वीरें परेशान करने वाली हैं, क्योंकि फसलें अगर नष्ट होंगी तो उसके स्वाभाविक हो जाता है कि उसके पैसे बढ़ जाएंगे। वैसे ही आम आदमी के पास आज नौकरी नहीं है और ऐसे में अगर फसलें और या फिर गेहूं बोल लीजिए, चावल बोल लीजिए, ये अगर महंगे हो जाएंगे, जो कि बड़ी आम चीज़ होती है, हर घर में चाहिए ही होती है, ये नहीं होंगी तो परेशानी होगी। लेकिन सरकार भी हर संभव प्रयास कर रही है, किसान अपनी बात रख रहे हैं, सरकार अपनी बात रख रही है, लेकिन उसका समाधान ढाई महीने से ऊपर का समय हो गया है, नहीं निकल पा रहा है। अगर गाजीपुर बॉर्डर की बात करते हैं, टीकरी बॉर्डर की बात करते हैं, तो लगातार वहां पर जैसे पहले संख्या थी उस संख्या में जरूर कमी देखने को मिली है।
नजर नहीं आती। जी बिल्कुल, देखिए जो पहले संख्या थी वो तो अब बिल्कुल नजर नहीं आती। Tikri border, Singhu border, Ghazipur border, लगातार तमाम तस्वीरें हम आपको दिखाते रहे। शुरुआत में जो वहां पर सैलाब देखने को मिला था वो सैलाब कब ढल गया पता ही नहीं चला। 26 जनवरी के बाद से तस्वीरें बहुत धुंधली सी हो गई थी। एक तरीके से पूरा का पूरा जो आंदोलन था उसने करवट ले ली थी। आंदोलन ने करवट ली, हुआ क्या, राजनीति निकलकर सामने आने लगी। जो कल तक kisan andolan था, 26 जनवरी की घटना के बाद से वो एक राजनीतिक आंदोलन बन गया। इसके साथ ही बाद में जो कुछ राकेश टिकैत ने किया, महापंचायतें हुई, उसके बाद किसान जो थे एक बार फिर बॉर्डर पर आने लगे, लेकिन ये ज्यादा देर तक नहीं चल सका। इसके बाद अब राकेश टिकैत ने क्या हथकंडा अपनाया है, अब वो जाकर महापंचायतें कर रहे हैं और महापंचायत करने से नुकसान क्या हो रहा है ये आप तस्वीरों से समझ चुके होंगे जो हम आपको दिखाते रहते हैं। देखिए क्या हुआ, जो किसान नेता हैं, तथाकथित किसान नेता, ये बरगलाने की कोशिश करते हैं, जिससे होता क्या है कि भोले भाले किसान इनकी बातों में आकर अपनी फसल नष्ट कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि वो सिर्फ उतना रख रहे हैं जिससे वो खा पी सकें। लेकिन इस बात को भी समझना बहुत लाजमी हो जाता है प्रद्युम्न कि खाने पीने के लिए जो फसल बचाई गई, इसके अलावा जीवन भी तो जीना है। तमाम जो अन्य संसाधन है वो कैसे आएंगे, उनके लिए जो फसल जो वो आज तक बेचते थे मार्केट में जाकर और उससे जो आमदनी होती थी उससे वो अपना जीवन खर्च चलाते थे। लेकिन जो कुछ हुआ, जिस तरीके से अब वो अपनी फसल नष्ट करने लगे हैं, ये तस्वीरें बहुत भयावह हैं, क्योंकि आने वाले समय में ये सिर्फ एक किसान को नुकसान नहीं देंगी, ये एक आम आदमी की जेब पर भी डाका डालेंगी। और ये हो क्यों रहा है, क्योंकि तथाकथित किसान नेता जो अपने आप को एक बड़ा नेता बनाने के जो प्रोसेस में चल रहे हैं, क्योंकि कल ये कौन सी राजनीतिक पार्टी का दामन थाम ले पता नहीं चलेगा, ये कल को खुद अपनी राजनीतिक पार्टी बना ले पता नहीं चलेगा, लेकिन इस सब की आड़ में जो तस्वीर नहीं नजर आती वो ये है कि भोला भाला किसान संकट में है। और क्यों संकट में है? क्योंकि ये किसान नेता अपनी राजनीति चमका रहे हैं। देखिए पूरा आंदोलन किस व्यवस्था में जा रहा था। पहले किसान आते हैं, किसान उनके नेता बनते हैं। नेता बनना बहुत जरूरी है क्योंकि कोई ना कोई तो प्रतिनिधि होना ही चाहिए। लेकिन ऐसे में हुआ क्या, एक मंच दिया गया, किसान मंच कहा गया उसे, उसके जरिए बातें की जा रही थी, सरकार के साथ लगातार वार्ताएं हो रही थी। वार्ताओं में किसान जो नेता थे वो अपनी हठ पर बरकरार थे। सरकार लगातार कह रही थी कि वो संशोधन की बात कर रही है, आप बताइए तो सही कि कमी क्या नजर आ रही है आपको, कमियां तो बताइए। सरकार एक पल एक पल के लिए ऐसा नजर आया कि सरकार खुद पीछे हटती नजर आई, लेकिन किसान नेता अपनी हठ पर बरकरार रहे। वो सबसे पहले तो यहां आए थे कि कानून वापस कराएंगे, लेकिन समय के साथ देखिए पहिया कैसे घूमता है, समय के साथ वो कहने लगे कि नहीं, अब उन्हें एमएसपी पर भी कानून चाहिए। लेकिन जब दूसरी तरफ जो बड़े-बड़े इकोनॉमिस्ट जब बता रहे हैं कि देश के पास पहले से 1,80,000 करोड़ रुपए का जो पहले से जो मौजूद है, जो पहले से जो उनके पास जो खेती बाड़ी से जो आया धन अनाज सब मौजूद है, तो ऐसे में और फसलों पर वो कैसे एमएसपी दे पाएंगे? और एमएसपी के जरिए जो इंबैलेंस क्रिएट हो रहा है, लोग चावल ज्यादा उगा रहे हैं, गेहूं ज्यादा उगा रहे हैं, लेकिन सरसों कम उगा रहे हैं, तो ऐसे में जो इंबैलेंस हो रहा है उससे पैसों को लेकर भी, उसका एमआरपी पर भी इंबैलेंस हो रहा है। लेकिन किसान नेता ये भोले वाले किसानों को नहीं समझाते, वो समझाते हैं तो बस ये कि सरकार से कैसे लड़ना है, सरकार से कैसे भिड़ना है, अव्यवस्थाओं को जन्म कैसे देना है और सड़क पर उपद्रव कैसे करना है। ये सब तस्वीरें आपने देखी, हमने लगातार सारी तस्वीरें आपको दिखाई। लेकिन इसके बावजूद आज की तारीख पे अगर एक किसान जो रात में ठंड में अकेला सोया है, एक किसान जो अपने मां बाप को घर पर छोड़कर दिल्ली के बॉर्डर पर डटा रहा, एक वो बेटा जो अपनी बूढ़ी मां को घर पर छोड़कर आया और दिल्ली में डटा रहा, सिर्फ इन किसान नेताओं के एक कथन पर, किसान नेताओं के भाषण पर, किसान नेताओं की एक बात पर, आज वो क्यों ना इनसे सवाल पूछे कि इस पूरे आंदोलन के दौरान हमको हासिल क्या हुआ। हासिल क्या हुआ उसकी नजर में भी साफ है कि हासिल ये हुआ कि राकेश टिकैत, जिन्हें कल तक केवल यूपी वेस्ट का किसान जानता था, आज उन्हें पूरा देश जानता है। राकेश टिकैत को दरअसल इतना बड़ा बना दिया गया है, अगर आप तस्वीरों को समझने की कोशिश करें, क्योंकि इसमें सरकार का भी रोल हो सकता है प्रद्युम्न। राकेश टिकैत को आंदोलन में इतना बड़ा चेहरा बना दिया गया है क्योंकि आज अगर सरकार कह दें कि राकेश टिकैत आप बैठ जाइए और राकेश टिकैत बैठ जाते हैं तो आंदोलन बैठ जाएगा। राकेश टिकैत अगर कल को पक्ष वापस ले लेते हैं कि नहीं आंदोलन नहीं हो रहा, हम घर वापस जाते हैं, तो आप यकीन करिए कि kisan andolan खत्म हो जाएगा। और इतना बड़ा चेहरा राकेश टिकैत को बनाने में मदद किसने की? विपक्ष था ही था, सरकार भी पीछे नहीं थी। सरकार ने भी ये बहुत, इसको गेम भी कह सकते हैं, इसको रणनीति भी कह सकते हैं और इसको राजनीति भी कह सकते हैं। इसको आप समझने की कोशिश करिए। आज राकेश टिकैत एक इतना बड़ा चेहरा बन चुके हैं। kisan andolan जो पहले बताया जा रहा था कि कई किसानों को, 40 किसान संगठनों का एक बैनर तले एक मिलजुल कर एक आंदोलन किया जा रहा है, लेकिन उसके बाद क्या देखने को मिला? आज देखने को मिलता है कि राकेश टिकैत, भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता, सबसे बड़ा चेहरा kisan andolan का, देश के कोने कोने में अगर हम जाएं, यहां दिल्ली की तो बात अलग है, देश के कोने में जाएं, अगर आप केरला चले जाइए, तमिलनाडु चले जाइए, महाराष्ट्र चले जाइए, राजस्थान, हरियाणा, कहीं भी चले जाइए, राकेश टिकैत का ही नाम गूंजता मिलेगा। और राकेश टिकैत को कल अगर सरकार कह देती है कि आप आंदोलन वापस ले लीजिए, उन्होंने आंदोलन वापस ले लिया, तो समझ जाइएगा कि kisan andolan खत्म। और इस बात से बिल्कुल इत्तेफाक नहीं कर सकते, इस बात से बिल्कुल दोराए हम नहीं भटक सकते कि राकेश टिकैत भारतीय जनता पार्टी के कट्टर समर्थक रह चुके हैं।
बिल्कुल, ये आपने सही कहा, क्योंकि कई तस्वीरें उनकी वायरल हुई थी जहां पर राजनाथ सिंह के वो पीछे खड़े हुए हैं, लेकिन आज दौर बदल चुका है, आज वो उनके विपक्ष में खड़े हो गए हैं। अब विपक्ष में मन से है या नहीं ये तो वो खुद ही जानते होंगे, लेकिन पहले जिस तरीके से किसान निस्वार्थ भाव से अन्नदाता कहलाया जाता था, अन्न उगाता था, लोगों तक पहुंचाता था, और जिस तरीके से आपने बताया अभी वो स्वार्थ आ गया उनके अंदर।
बिल्कुल।
अब वो ये सोच रहे हैं कि हमारे पास बस खाने को हो जाए, हमारी आजीविका चलती रहे, लेकिन दुनिया की वो नहीं सोच रहे हैं। अगर यही सोच सब किसानों के बीच आ, आ, अंदर आ जाती है, क्योंकि जब kisan andolan में इतना बड़ा संख्या में किसान जुटता है, तो अगर यही सोच ऐसे में सभी किसानों में आ गई, चाहे उत्तर प्रदेश की बात करें, हरियाणा की बात करें या बिहार की बात करें, आप कहीं की बात भी कीजिए, तो ऐसे में आप खुद सोचिए कि अगर हर जगह ये तस्वीरें सामने आएंगी कि फसलें बर्बाद की जा रही हैं, तो आने वाले समय में भुखमरी फैलने से कोई नहीं रोक सकता है, क्योंकि ये सिर्फ हमारे पास जो स्रोत होता है, जिसको हम स्रोत बोलते हैं खाने का, वो किसान ही है। और भारत में सबसे पहले किसान ही एक ऐसे जो इंसान है जो सबसे पहले अन्न उगाते हैं और आम जनता तक पहुंचाते हैं, क्योंकि ये विदेश नहीं है जहां पर आप ब्रेड खा के काम चला सकते हैं या फिर और कुछ खा के काम चला सकते हैं। यहां पर आपको रोटी तो चाहिए ही चाहिए, और रोटी के लिए गेहूं चाहिए, गेहूं के लिए किसान चाहिए। ऐसे में अगर किसान यहां पर नहीं होगा और अगर होते हुए भी वो फसलें बर्बाद कर देगा, तो आने वाले समय में भुखमरी फैलेगी और स्थिति ज्यादा भयावह होती चली जाएगी। इसलिए सरकार को ध्यान देना चाहिए कि जब ऐसी नौबत आ चुकी है कि अब फसलें बर्बाद की जा रही है, क्यों? क्योंकि वो अपना आक्रोश प्रकट कर रहे हैं, वो समझते हैं कि वो अपनी जगह गलत नहीं है, वो अपनी बात रख रहे हैं अपने माध्यम से, अपनी फसलों को बर्बाद कर रहे हैं, लेकिन उसका जो रिजल्ट सामने आएगा, अपकमिंग जो रिजल्ट होता है वो जरूर खतरनाक हो सकता है। लेकिन जिस तरीके से आप अभी जिक्र भी कर रहे थे कि राकेश टिकैत को एक बहुत बड़ा चेहरा मिल गया है, एक बहुत बड़ी पहचान मिल गई है। पहले उनको सीमित जिलों में जाना जाता था, लेकिन अब पूरा भारत, पूरा विश्व उनको जानता है कि राकेश टिकैत कुछ है। बिल्कुल मीडिया का कहीं ना कहीं इसमें हाथ रहा, क्योंकि मीडिया कवरेज करती है और आमतौर पर यह होता है कि कोई भी खबर होती है वो मीडिया को दिखानी ही होती है। ये उनका एक तरीके से आप ये भी कह सकते हैं कि अगर इसमें सरकार की बात करते हैं तो सरकार ने भी थोड़े गेम खेले। सरकार ने पहले बात करने का ऑफर भी दिया, उसके बाद प्रधानमंत्री मोदी ने भी ये चीज़ बोली थी कि एक कॉल की दूरी पे है, लेकिन वो कॉल अभी तक नहीं हो पा रही है। तो सबसे बड़ा सवाल यह है कि वो कॉल कब तक हो जाएगी, क्योंकि तीन महीना हो चुका है।
जी बिल्कुल, राकेश टिकैत तो मुखर होकर बोलते हैं, उन्होंने सीधे कह दिया नंबर दे दीजिए, नंबर होगा जरूर होगा, अंदर खाने हर बातचीत होती होगी, लेकिन राजनीति क्या ना कराए वो सब कम। लेकिन kisan andolan से, जैसे कि अभी आपने बताया कि राकेश टिकैत इतना बड़ा चेहरा बन गए हैं, तो अगर उनको फायदा हुआ है तो जरूर बात यह भी है कि किसी ना किसी को तो नुकसान हुआ हुआ। नुकसान किसको हुआ? नुकसान किसानों को हुआ। कैसे किसान हुआ? कल तक जिन किसानों को बड़े गर्व से पुकारा जाता था, कहा जाता था कि अन्नदाता है, आज कई एक बड़ा वर्ग ऐसा भी तैयार हो गया है जो उनके खिलाफ रणनीतियां भी बनाने लगा है, उनके खिलाफ भी बातें होने लगी हैं। पहले कहा जाता था कि जय जवान जय किसान जिस देश का नारा रहा हो, जिस देश में उन्हें अन्नदाता कह के गौरवान्वित महसूस कराया जाता हो, उस देश में आज ऐसी भी बातें उठने लगी कि भाई पैसा तो हम भी कमाते हैं, हम पैसा देते हैं तभी तो हमें अन्न मिलता है, कोई हमें मुफ्त में दान थोड़ी ना करता है। वो अन्नदाता हैं, उनको कहा जाता है, लेकिन वो हमें अन्न देते नहीं है, वो हमें अन्न बेचते हैं। तो एक व्यवसायी के रूप में भी उनकी पहचान बनती चली गई और व्यवसायी के रूप में आज उन्हें पूरा देश एक नजर से देखने भी लगा है। तो इस kisan andolan से घाटा तो जरूर हुआ, नुकसान तो जरूर हुआ, लेकिन फायदा किनका हो गया? फायदा हुआ इन तथाकथित किसान नेताओं का। इस बीच तस्वीरें बड़ी अच्छी अच्छी भी सामने आई, जिस तरीके से व्यवस्थित ढंग से आंदोलन चला, जिस तरीके से खाना पीना चला, जिस तरीके से एक बहुत अच्छी यूनिटी दिखाई पड़ी इस देश के अंदर कि हाँ एक आंदोलन बड़े साफ सुंदर और अच्छे ढंग से भी हो सकता है। लेकिन उसके बाद जैसे ही राजनीति ने इसमें कदम रखा, जैसे ही राजनीतिक रोटियां सिकने लगी, वैसे ही आंदोलन पलट जाता है। 26 जनवरी पूरे देश ने हिंसा देखी, तस्वीर बहुत खतरनाक थी। उसके बाद आंदोलन अब जो कुछ रह गया है वो बचा कुचा सियासी ड्रामा रह चुका है, सियासी ड्रामा ही यहां पर बचा है। राकेश टिकैत आप हमारे सबके सामने एक हीरो बनकर उभर चुके हैं। हीरो कैसा भी हो सकता है, कल को वो विलन का भी रोल कर सकता है, कल को वो अच्छा रोल भी कर सकता है। यहाँ बात एक्टिंग की हो रही है, जो राजनीतिक एक्टिंग वो करते हैं, क्योंकि इसको एक्टिंग ही कहा जाएगा। कल तक रो रहे थे किसानों के लिए, आज जगह जगह जाकर महापंचायतें कर रहे हैं। इन्होंने चुनाव भी लड़े हैं कई बार, इनका इतिहास चुनाव भी लड़ चुके हैं, चुनाव में हार मिली, लेकिन अब इतनी बड़ी शक्ल अख्तियार कर चुके हैं कि कल को चुनाव लड़ते हैं तो जीत भी सकते हैं। आंदोलन से किसका घाटा किसका नुकसान बताने की पूरी कोशिश करी मैंने और मेरे सहयोगी ने। आप अपने आप से सोचिएगा कि इस आंदोलन से क्या मिला मुझको, आपको और हम सबको। फिलहाल इस पेशकश में इतना ही। आप बने रहिएगा Newz World India के साथ। धन्यवाद।